हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि PLC DCS और PID controller से Control valve को कैसे ऑपरेट करते हैं। दोस्तों, क्योंकि PLC instrumentation में कंट्रोलिंग के लिए यूज होता है, तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि PLC DCS से Control valve और सिस्टम को कैसे कंट्रोल करते हैं। ये आपसे इंटरव्यूज़ में भी पूछा जा सकता है, तो वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करें। दोस्तों, इसको समझने के लिए हमें समझना होगा कंट्रोल सिस्टम के पार्ट्स को। इसमें सबसे पहले आता है कंट्रोलर। कंट्रोलर में PLC DCS और PID controller का यूज़ किया जाता है। कंट्रोलर का यूज़ processes को ऑटोमेटिकली कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। कंट्रोलर का आउटपुट control valves को दिया जाता है और processes को ऑटोमेटिकली कंट्रोल किया जाता है। कंट्रोलर का output usually 4 to 20 milli ampere होता है। इसी आउटपुट सिग्नल से control valves को न्यूमेटिकली ऑपरेट किया जाता है। नेक्स्ट पार्ट है actuator. 4 to 20 milli ampere signal को एक एक्चुएटर का यूज करके न्यूमेटिक सिग्नल में कन्वर्ट किया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कहीं नोट कर लीजिएगा आप। ये actuator I to P converter, pneumatic actuator, electropneumatic actuator या स्मार्ट वाल्व पोजिशनर हो सकते हैं। PLC DCS या PID controller से 4 to 20 milli ampere signal actuator को दिया जाएगा। 4 टू 20 मिली एम्पियर सिग्नल के अकॉर्डिंग ही Control valve 0 से 100% ऑपरेट होगा। दोस्तों, यहाँ आपको एक बात ध्यान रखनी है कि एक्चुएटर्स का वर्क Control valve को कंट्रोल करना होता है। ये क्वेश्चन आपसे इंटरव्यूज़ में भी पूछ लिया जाता है कि pneumatic control valve का एक्चुएटर क्या होता है और कौन-कौन से एक्चुएटर्स का यूज़ किया जाता है। तो अब आप लोग आसानी से बता सकते हैं। देखिए दोस्तों, एक्चुएटर से ऑपरेट होने के बाद सेट पॉइंट के अकॉर्डिंग Control valve पैरामीटर को मेंटेन करता है। नेक्स्ट पार्ट है सेंसर या ट्रांसमीटर। अब पैरामीटर को मेंटेन करने के बाद पैरामीटर को मेजर करने के लिए एक ट्रांसमीटर या सेंसर का यूज होता है। इस ट्रांसमीटर या सेंसर से नॉर्मली 4 टू 20 मिली एम्पियर सिग्नल भेजा जाता है। ये signal as a feedback PLC DCS या PID controller को भेजा जाता है। दोस्तों, डायग्राम से आप एनिमेशन के थ्रू समझ सकते हैं कि किस तरह से पूरा कंट्रोल सिस्टम Control valve को ऑपरेट करने के लिए और किसी पैरामीटर को मेंटेन करने के लिए वर्क करता है।
एक बात आपको और ध्यान रखनी है, प्रोसेस कंट्रोल में control valve final control element होता है। दोस्तों, प्रोसेस में जो भी वैल्यू चल रही है उसका फीडबैक प्रोवाइड करने के लिए सेंसर का यूज किया जाता है या ट्रांसमीटर का यूज किया जाता है। ये सिग्नल को मेजर करने के लिए यूज किया जाता है और उस सिग्नल को कंट्रोलर को ट्रांसमिट भी करता है। और इस तरह से एक कंट्रोल लूप काम करता रहता है और पैरामीटर्स ऑटोमेटिकली कंट्रोल होते रहते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की video. Thanks for watching the video.